Hello guys, recipes of Komal में आप लोगों का स्वागत है। आज मैं बनाने जा रही हूँ पटल मसाला। बिल्कुल नए तरीके से, इस तरीके से एक बार पटल की सब्ज़ी आपने बना ली तो और तरीका तो बिल्कुल आप भूल ही जाएंगे। तो चलिए आज का वीडियो हम शुरू करते हैं। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कमेंट शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। मेरे वीडियो के नीचे दिए गए Subscribe बटन को क्लिक करके मेरे चैनल को Subscribe कर ले और bell icon को दबाना तो बिल्कुल भी ना भूलें, जिससे मेरे आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे और इसी तरीके की वीडियो में लेके आती रहूँ। तो ये देखिए, मैंने अढ़ाई सौ ग्राम के करीब पटल ले लिया है और पटल को मैंने अच्छे से धो लिया था और इसे चलिए अब हम छील लेते हैं। कुछ इस तरीके से हमें इसे छील लेना है। इसके साइड का हिस्सा आप ज़रूर इसे चाकू की मदद से अच्छे से छील लें। तो देखिए मैं जिस तरीके से छील रही हूँ, अगर जो आपको ना समझ आए तो आप इस तरीके से छील सकते हैं। तो मैंने इसे छील लिया है, बाकी भी मैंने इसी तरीके से छील कर रख लिया था। और इसके साइड के इन दोनों हिस्से को हमें काट कर हटा लेना है। और इसे काटने के बाद अब हमें इसको बीच से अच्छे से काट लेना है। तो ये देखिए मैं आपको दिखा देती हूँ। वीडियो अच्छी लगे तो एक लाइक ज़रूर कर दे। और बीच से काटने के बाद इसमें हमें तीन से चार कट लगाने हैं। तो कुछ इस तरीके से मैंने काट कर सभी रख लिया है। और चलिए अब मैं आपको कट लगाकर दिखा देती हूँ। चाकू की मदद से आप धीरे धीरे इसमें इस तरीके से कट लगाए, बिल्कुल पूरा नहीं काटना है, बस हल्का हल्का हमें इसमें कट लगाना है। कुछ इस तरीके से आप भी सभी में कट लगा ले। तो देखिए मैं आपको दिखा दे रही हूँ। इसमें हमें मसाले की फिलिंग करनी है और इसके पीछे भी हमें मसाला अच्छे से भर लेना है। तो देखिए मैंने अच्छे से इसे कट कर लिया। तो कुछ इसी तरीके से मैंने सभी को कट कर लिया है। बस इसी तरीके से आप भी कट लगा लें। तो चलिए इसे साइड में रखते हैं और मसाले की तैयारी करते हैं। तो एक मैंने इस तरीके से कटोरा ले लिया है और इसमें अब हम डाल देंगे एक छोटा चम्मच के करीब अदरक लहसुन का पेस्ट, एक छोटा चम्मच काली मिर्च का पाउडर, एक छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटा चम्मच जीरा पाउडर, एक छोटा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर। लाल मिर्च मैं थोड़ा सा और ऐड कर दे रही हूँ, आधा छोटा चम्मच, और एक छोटा चम्मच बेसन और स्वाद अनुसार नमक आधा छोटा चम्मच के करीब मैंने इस्तेमाल किया है। एक छोटा चम्मच के करीब मैं रिफाइन ऑयल का इस्तेमाल कर रही हूँ। और इसमें अब हम पानी डालकर इसका अच्छे से गाढ़ा बैटर तैयार कर लेंगे। तो कुछ इस तरीके से मैंने तैयार कर लिया है, आप देख सकते हैं। तो बस आपको इस तरीके से थिक बैटर ही बनाना है और ये बनकर रेडी हो चुकी है। तो आप देख सकते हैं। अब इसे हमें पटल के अंदर इस तरीके से उंगलियों की मदद से हमें थोड़ा थोड़ा मसाला इस तरीके से भर लेना है। बस आप ज़्यादा ना डालें, हल्का हल्का मसाला अंदर में भर दें।
जिससे मसाले का टेस्ट पटल में अच्छे से आ जाए। तो देखिए मैंने इस तरीके से इसे भर कर रख लिया है। तो चलिए इसे साइड कर लेते हैं और मैं दूसरा भी इसी तरीके से आपको भर कर दिखा देती हूँ। तो कुछ इस तरीके से आप भी ज़रूर भर ले। और देखिए कितने अच्छे से मैंने कट लगाया है कि बिल्कुल पीछे से कटी भी नहीं है। और मैं इसके पीछे का हिस्सा भी दिखा दूँगी आपको कि बिल्कुल ये कटी नहीं है। और कितने अच्छे से देखिए मसाला भी अच्छे से इसमें मैंने भर लिया है। तो इसी तरीके से आपको सभी में मसाले भर लेने हैं। तो देखिए मैंने इसी तरीके से सभी में मसाले भर लिया है और इसके पीछे भी हमें इस तरीके से हल्का हल्का मसाला हमें लगा लेना है उंगलियों की मदद से। तो देखिए हमने सभी में मसाले भरकर रेडी कर लिए हैं। तो आप देख सकते हैं कितना ये टेस्टी लग रहा है ना। बनने के बाद ये और भी टेस्टी लगेगी। और जो हमारा मसाला बच गया था उसे हम ग्रेवी में इस्तेमाल करेंगे। तो चलिए कढ़ाई को मैंने गर्म होने के लिए रख दिया था। चार बड़ा चम्मच मैं रिफाइन ऑयल का इस्तेमाल कर रही हूँ। इसको मैंने अच्छे से कढ़ाई में फैला लिया था ऑयल को। और अब हम डाल देंगे अपने पटल। तो बस आप इसे मीडियम से लो फ्लेम पे ही इसे पकाएं अच्छे से। देखिए ये हल्का सा गोल्डन कलर हो जाए तो इसे आपको निकाल देना है, ज़्यादा भी लाल नहीं करना है। तो देखिए कितना अच्छा कलर आ चुका है ना। तो बस अब इसे हमें पलट लेना है इस तरीके से और दूसरे साइड से भी इसे अच्छे से फ्राई होने देना है। तो देखिए कितने अच्छे से फ्राई हो चुका है। तो चलिए इसे अब हम निकाल लेते हैं। और देखिए अब हम दूसरा राउंड इसमें डाल देते हैं। उसी तरीके से इसे भी हम फ्राई कर लेंगे। तो ये देखिए हमारा पटल फ्राई होके रेडी हो चुका है। तो इसे अब हम साइड में रख लेते हैं। और इन तीनों को भी मैंने अच्छे से फ्राई कर लिया। वीडियो अच्छी लगे तो एक Subscribe ज़रूर कर दे। तो मैंने इसका ऑयल निकाल लिया था और इसमें अब हम डाल देंगे पाँच बड़ा चम्मच के करीब सरसों का तेल और एक तेज पत्ता और एक पिंच के करीब हींग। और इसमें अब हम डाल देंगे प्याज का पेस्ट, जिसको मैंने पहले से तैयार करके रखा था। ये तीन छोटा चम्मच है। एक मीडियम साइज़ के प्याज को मैंने अच्छे से पेस्ट बनाकर रख लिया था। और देखिए हल्का सा मैं इसे भून ली हूँ प्याज को। तीन छोटा चम्मच के करीब अदरक लहसुन का पेस्ट और इसे भी अच्छे से हमें प्याज के पेस्ट के साथ अच्छे से भून लेना है। तो देखिए कितने अच्छे से हमने भून लिया है। अब इसमें हम डाल देंगे एक छोटा चम्मच के करीब हल्दी पाउडर और दो छोटा चम्मच के करीब लाल मिर्च का पाउडर। लाल मिर्च आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। एक छोटा चम्मच काली मिर्च का पाउडर, डेढ़ छोटा चम्मच धनिया पाउडर, एक छोटा चम्मच के करीब जीरा पाउडर और स्वाद अनुसार हम डाल देंगे नमक। नमक आप इसमें कम ही ऐड करें और हल्का सा मैं पानी इस्तेमाल कर रही हूँ। उसके बाद अच्छे से हमें मसाले को भूनना है। और जो हमारा मसाला देखिए बच गया था पटल में भरते वक्त, तो उसे भी मैंने अब इसमें ऐड कर दिया है और इसमें हल्का सा पानी डालकर इसे भी अच्छे से भून लेना है। वीडियो अच्छी लगे तो गाइस प्लीज़ एक Subscribe और एक लाइक करना तो बिल्कुल भी ना भूलें। और इसे दो मिनट के लिए इसी तरीके से ढककर हमें मसाले को अच्छे से पकने देना है। तो देखिए कितने अच्छे से हमारा मसाला ऑयल छोड़ चुका है। तो चलिए इसे अच्छे से मिला लेते हैं। तो देखिए हमने अच्छे से मिला लिया है और हल्का सा मैं पानी ऐड की हूँ जिससे हमारा मसाला अच्छे से भून सके। तो देखिए कितना अच्छा कलर आने लगा है। तो दो मिनट के लिए इसी तरीके से मैंने ढक लिया था। तो चलिए ढक्कन हटाकर देख लेते हैं। तो देखिए मसाले का कलर कितना अच्छा आ चुका है और बिल्कुल अच्छे से ऑयल भी निकल गया है। तो अब इसमें हमें आधा ग्लास के करीब पानी डालना है। देखिए मैं आधा ग्लास के करीब पानी डाल रही हूँ, इससे ज़्यादा आप पानी बिल्कुल ना डालें और इसे हल्का सा बस पकने दें। तो देखिए कितने अच्छे से पकने लगा है। तो इसमें अब हम डाल देंगे दो छोटा चम्मच के करीब दही और दही डालने के बाद आप गैस को बंद कर दें। तो देखिए मैंने गैस को बंद कर दिया था और उसके बाद मैंने गैस को ऑन कर लिया है और इसमें डाल देंगे आधा छोटा चम्मच के करीब गरम मसाला। इसे भी मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब इसमें अब हम डाल देंगे मसाले वाली पटल, जिसको मैंने अच्छे से फ्राई करके रखा था। तो चलिए इसको भी मैंने अच्छे से डाल दिया है और दो मिनट के लिए ढककर इसी तरीके से पका ले। तो चलिए ढक्कन हटाकर देख लेते हैं। ये देखिए कितने अच्छे से पक चुका है ना। तो बस अब ये रेडी हो चुकी है। गाइस एक Subscribe और लाइक कमेंट करना तो बिल्कुल भी ना भूलें। तो देखिए हमारी मसाला पटल की सब्ज़ी बनकर रेडी हो चुकी है। तो देखिए कितना यमी और टेस्टी लग रहा है। इसे आप एक बार रोटी पराठे के साथ खा कर देखें, ये काफ़ी टेस्टी लगती है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।